To my YouTube channel Think Technically Era. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि अगर आपने कोई वीडियो बनाई है उसमें से अगर आप कोई पर्टिकुलर पोर्शन को डिटेक्ट करना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं, वो कैसे करेंगे। तो उसके लिए देखिए यहाँ मैंने एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया है वंडरशेयर फिल्मोरा। आप ये नेट से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। सो यहाँ पर मैंने इसका आइकन पिन किया है टास्क बार में, अदरवाइज़ आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं सर्च बार में। ये देखिए वंडरशेयर फिल्मोरा, इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपसे आपकी जो स्क्रीन है उसका रिलेशन पूछेगा कि आपने मोबाइल के लिए करना है या आपने डेस्कटॉप या इंस्टाग्राम के लिए कन्वर्जन करनी है। जो भी आपको चाहिए इंटरफेस आप इसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से, तो फिलहाल मेरा सिक्सटीन बाई नाइन है। यहाँ से आप फुल फीचर मोड ओपन करना चाहते हैं वो कर लीजिए, अदरवाइज़ यहाँ पे आपके ये डिफरेंट है, इजी मोड चाहिए, instant cutter, action cam tool, और यहाँ पर आपने जो पुरानी जो प्रोजेक्ट्स हैं सेव किए हैं वो हैं। तो फिलहाल मुझे फुल फीचर मोड चाहिए। फुल फीचर मोड पे जब मैं क्लिक करूंगा तो ये ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा इंटरफेस बता देता हूं मैं। तो इसमें देखिए यहाँ पर आपका जो वीडियोस आप इंपोर्ट करेंगे यहाँ पर आएगी। यहाँ पर आपके एल्बम्स हैं, सैम्पल कलर्स होंगे, सैम्पल वीडियोस होंगे। यहाँ पर जो भी आप वीडियो अपलोड करेंगे यहाँ पर आप उसमें जो भी एडिटिंग वगैरह करेंगे यहाँ स्क्रीन शो होगी। और ये आपकी टाइमलाइन है, जो कुछ आप एडिटिंग वगैरह करेंगे सारी टाइमलाइन पर शो होगी। और यहाँ से आप उसको प्ले कर सकते हैं प्ले बटन से। वॉल्यूम इंक्रीज डिक्रीज करना है, कोई आप यहाँ से आवाज़ रिकॉर्ड वगैरह करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। और यहाँ से म्यूज़िक वगैरह आपकी बैकग्राउंड पे देना चाहें, कोई टेक्स्ट इंसर्ट करना चाहें, ट्रांजिशन इफेक्ट्स, फिल्टर्स देना चाहें, ओवरलेज देना चाहें, एलिमेंट्स, स्क्रीन को स्प्लिट करना चाहें। और बाद में लास्ट में आपका ऑप्शन आएगा एक्सपोर्ट। तो आप फिलहाल अभी तक मैंने कोई वीडियो इसमें नहीं अपलोड की, इसलिए ये यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है। तो देखिए सबसे पहले मुझे अपने यहाँ जो वीडियो है उसको इम्पोर्ट करना पड़ेगा। तो जो भी आप इंट्रोडक्शन आपकी होती है, इंट्रो, वो उसको आप यहाँ इंसर्ट कर सकते हैं। फिलहाल ये वीडियो है, इसमें मुझे कुछ पोर्शन को डिटेक्ट करना है, कैसे करेंगे। तो वीडियो को सबसे पहले टाइमलाइन पर इंपोर्ट किया, आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर प्लस पे क्लिक करिए तो आपकी जो वीडियो है यहाँ टाइमलाइन पे आ जाएगी। तो आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक डिटेक्ट करना है, तो वहाँ पर चले जाइए। देखिए मैंने ये वीडियो बनाई, इसमें कुछ गलती हो गई।
और इसमें देखिए पहले
यहाँ पर जब मैं यहाँ आगे जा रहा हूँ तो यहाँ पर जब मैं लिंक को शो कर रहा था, आपको यहाँ शो कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर जब मैंने इसको ओके किया, आगे यहाँ आगे शो कर देता हूँ मैं this one. जो भी आपको पोर्शन डक करना है वीडियो में से, लाइक यहाँ पर आप जाएंगे this one, जो भी पोर्शन यहाँ से डक करना है वहाँ पर चले जाइए। लाइक मुझे यहाँ से डक करना है तो इसको यहाँ से मैं थोड़ा प्ले कर देता हूँ, आपको ईजी हो जाएगा।
या एडिशनल फिक्सेस आपको कैसे पता लगे आपको सिस्टम 64 या आपका 32 बिट है उसके लिए।
बस यहाँ से देखिए मेरे पीछे एक वीडियो आई थी वो आ गई, तो मैं इसको यहाँ पीछे करके यहाँ से मैं कर दूंगा कट। कट से क्या होगा, ये देखिए इसके दो पोर्शन हो गए। नाउ जहाँ तक आपने कट करना है वहाँ तक चले जाइए, इसको आगे ले जाइए यहाँ तक और यहाँ से कट कर दीजिए। ये देखिए ये पोर्शन अलग हो गया। यहाँ से आप इसको सिलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, अदरवाइज कीबोर्ड से डिलीट कर दीजिए। अब आपका जो अनवांटेड पोर्शन था जिसमें आपसे कुछ गलत बोल हो गया था या आप नहीं चाहते थे कि आपकी वीडियो में पोर्शन आए, यहाँ से आप उसको डिलीट कर सकते हैं। और बाकी आप कोई नीचे टेक्स्ट वगैरह लगाना चाहते हैं, टेक्स्ट देखिए कैसे लगाएंगे, तो उसके लिए टेक्स्ट पे जाएंगे, यहाँ से आप जो भी टेक्स्ट वगैरह लगाना चाहें, डिफरेंट स्टाइल्स हैं टेक्स्ट के, तो यहाँ से आज जैसे मुझे चाहिए दिस वन, तो मैंने इसको यहाँ रखा, इस पर डबल क्लिक किया, ये टेक्स्ट नीचे आ रहा है, इस पर एडवांस में गया और यहाँ से मैंने इसका कलर चूज़ कर लिया, बिकॉज वाइट कलर है, यहाँ से आप इसका कलर चूज़ कर लेंगे, कलर में ब्लैक, और यहाँ पर मैं फ़ॉन्ट चेंज कर लेता हूँ, जो भी आप फ़ॉन्ट देना चाहें, तो जहाँ पर जो भी आप लिखना चाहते हैं वो लिख दीजिए। लाइक मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सपोर्ट अस, तो आप यहाँ से लिख सकते हैं। इसको मैं यहाँ सेट करके साइड पे रख देता हूँ, यहाँ पर आप रखना चाहें। बाकी आपको पता है सारा, अगर आप सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं तो उसको यूज़ करके देखिए, काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल सॉफ्टवेयर है। इसको सारी सेटिंग करने के बाद ओके कर दीजिए। नाउ अब देखिए ये पोर्शन अलग है, ये पोर्शन अलग है। अब आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं, ज्वाइन करने के लिए आप इसको रेंडरिंग करनी है। रेंडरिंग मीन्स आपने यहाँ पर ये टेक्स्ट ऐड किया, उसके बाद यहाँ पर वीडियो को कट किया और दो पोर्शन में कन्वर्ट होगी। ना आप इसको एक सिंगल वीडियो में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए एक्सपोर्ट में जाएंगे, तो यहाँ से आप अपने जो वीडियो है उसको एक्सपोर्ट कर देंगे, जहाँ पर सेव करनी है सेव कर दीजिए। तो मैं इसको जो भी आपने नाम देना है वो नाम दे दीजिए और यहाँ से उसको सेव कर लीजिए। नीचे देखिए इसका साइज शो कर रहा है और इसको जब एक्सपोर्ट करेंगे तो आपके जो पोर्शन कट किया है उसके कट डिडक्ट होने के बाद जो भी आपकी वीडियो बची है, जो आपने ऐड किया है, सारा इकट्ठा हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, इसको करके देखिए। If you face any problem comment box में कमेंट कीजिए और साथ के साथ हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए, सो दैट इन फ्यूचर जो भी ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स आएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। So thank you friends for watching this video and for your precious time.